जय हिंद, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव डिमॉन्स्ट्रेशन देने जा रहा हूं एज ए एम्प्लॉय कैसे हम JK Attendance App में अपनी लीव को अप्लाई कर सकते हैं, अपनी ड्यूटी ऑन ट्रेनिंग को कैसे अप्लाई कर सकते हैं, और इसके साथ साथ हम देखेंगे as a H O I head of the institutions हम कैसे अपनी लीव को अप्लाई कर सकते हैं और दूसरे स्टाफ की लीव को कैसे अप्रूव कर सकते हैं, किसी भी स्टाफ मेंबर की On Duty को कैसे अप्रूव कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव डिमॉन्स्ट्रेशन जहां पे देने जा रहा हूं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, सारे का सारा प्रोसेस आपको अपनी जेके स्मार्ट अटेंडेंस ऐप में से ये सारा प्रोसेस करना है। अगर आप ब्राउज़र पे जाके ये सारा प्रोसेस करोगे वहाँ से आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेंगे। तो सबसे पहले आप क्या करें, अपनी जेके स्मार्ट अटेंडेंस ओपन कर लें। कोई भी एम्प्लॉय जिसके पास भी जेके स्मार्ट अटेंडेंस है और वो इसका इस्तेमाल कर रहा है तो आप अपनी जेके स्मार्ट अटेंडेंस को लॉगिन कर लें। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस तरह का आपका इंटरफेस आएगा। आपका जहाँ पे प्रोफाइल फोटो आपको जहाँ पे दिख जाएगा, आपका नेम, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड जहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। जहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करना है, जहाँ पे आपको लेफ्ट साइड थ्री लाइंस मिलेंगी, आप इन पे क्लिक कर दें। जैसे आप इन पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पे आपके सामने जो ऑप्शन एनेबल होंगे as a employee, as a employee जहाँ पे आपको डैशबोर्ड मिलेगा, आपको प्रोफाइल मिलेगा, इंस्ट्रक्शंस मिलेंगी, my month, इस तरह से मिलेगा। लेकिन जहाँ पे आपको दो ऑप्शन जहाँ पे मिलेंगे, एक मिलेगा अप्लाई लीव और इसके साथ दूसरा मिलेगा मूवमेंट लेजर। लेकिन जैसे कि मैंने आईडी अभी एचओआई की ओपन की है तो एचओआई के लिए जहाँ पे एक्स्ट्रा ऑप्शंस यहाँ पे हैं, तो जहाँ पे आप देख सकते हैं लीव अप्रूवल के लिए भी जहाँ पे एक ऑप्शन है, मूवमेंट को अप्रूव करने के लिए भी जहाँ पे एचओआई के लिए अलग से जहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, जो कि एक एम्प्लॉय के आईडी को ओपन करने के बाद इस तरह के ऑप्शन आपको नहीं दिखेंगे। एक एम्प्लॉय सिर्फ लीव अप्लाई कर सकता है, मूवमेंट अपनी अप्लाई कर सकता है जिसमें उसकी ऑन ड्यूटीज एंड ट्रेनिंग उसे ट्रीट किया जा सकता है। लेकिन एक एचओआई किसी की लीव को अप्रूव कर सकता है, जो भी उसका स्टाफ मेंबर लीव के लिए अप्लाई कर रहा है। कोई भी उसका स्टाफ मेंबर अगर मूवमेंट पे जा रहा है, ड्यूटी पे जा रहा है, ट्रेनिंग पे जा रहा है, तो उसकी जो On Duty है उसे वो ट्रीट कर सकता है। अब जैसे कि सबसे पहले हम बात करेंगे कि एक लीव को अप्लाई करने के लिए एक एम्प्लॉय को क्या करना होता है। अगर आप लीव लेना चाहते हैं तो आप लीव अप्लाई लीव पे आप क्लिक करें, तो जहाँ पे आप जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पे सबसे पहले आपके सामने ऑप्शंस आएंगे, जहाँ पे आप देख सकते हैं टाइप ऑफ लीव, आप कौन सी लीव जहाँ से लेना चाहते हैं। तो जहाँ पे वेरियस टाइप्स ऑफ लीव्स हैं, जैसे आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे, टाइप ऑफ लीव पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह के ऑप्शन आएंगे। आप मेडिकल लीव लेना चाहते हैं, कैजुअल लीव लेना चाहते हैं, ऑन लीव लेना चाहते हैं, मैटरनिटी लीव लेना चाहते हैं, तो इस तरह से आप देख सकते हैं। हाफ डे लीव लेना चाहते हैं, सेकंड हाफ डे लीव लेना चाहते हैं, जो भी आप जहां से लेना चाहते हैं उससे आप जहां से सिलेक्ट कर लें। फॉर एग्जांपल हम कैजुअल लीव लेना चाहते हैं तो आप कैजुअल लीव सेलेक्ट कर लें। अब आप कैजुअल लीव किस डेट को लेना चाहते हैं, स्टार्टिंग डेट क्या है, आपको जहां पे 26 आज है तो आप जहां पे देख सकते हैं स्टार्टिंग डेट 26 है। आप 27 से लेना चाहते हैं, आप 27 एडवांस में आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि हम 27 को कैजुअल लीव लेना चाहते हैं, आप सेट कर दें।
अब जो एंड डेट क्या है, आप कैजुअल लीव एक दिन की लेना चाहते हैं, दो दिन की लेना चाहते हैं। अगर आप दो दिन की लेना चाहते हैं तो आप ट्वेंटी सेवन्थ को लेना चाहते हैं तो ट्वेंटी सेवन्थ और ट्वेंटी एट्थ, अगर हम यहाँ पे ट्वेंटी एट्थ को सिलेक्ट कर लेंगे तो जहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेंटी सेवन को भी हम कैजुअल लीव लेना चाहते हैं तो हमने ट्वेंटी सेवन को भी सिलेक्ट कर लिया और एंड डेट हमारी twenty eighth of April two thousand twenty three, तो जहाँ पे नंबर ऑफ डेज ऑटोमेटिक टू आ जाएंगे। मान लेते हैं अगर आपने एक ही दिन की कैजुअल लीव लेनी है तो जहाँ पे भी आपने ट्वेंटी सेवन को ही सिलेक्ट करना है, तो जहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ डेज यहाँ पे कितना आ गया, वन आ गया। अब जहाँ पे पर्पस में आप लिख सकते हैं कि क्या पर्पस है कैजुअल लीव लेने का, अर्जेंट पीस ऑफ वर्क है, कुछ भी आप सिंपल थोड़ा सा लिख के आप जहाँ पे पर्पस में थोड़ा सा मैंशन कर दें अर्जेंट पीस ऑफ वर्क, जो भी कारण आपका रहा है कैजुअल लीव लेने का वो आप जहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, ना भी करें तो कोई बात नहीं है।
नेक्स्ट आप
और आपने सबमिट पे कर दे, सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपकी जो रिक्वेस्ट होगी वो आपके एच ओ आई के पास चली जाएगी। आप अपने एच ओ आई को, अ, इन्फॉर्म भी कर सकते हैं कि मैंने अपनी सर लीव अप्लाई की है, आप उसे अप्रूव कर दें। तो एक टीचर के एंड पे लीव को अप्लाई करने का बस इतना ही काम है।
नेक्स्ट
जो काम होगा वो एच ओ आई के लेवल पे होगा। अब एच ओ आई किसी की लीव को अप्रूव करने के लिए लीव अप्रूवल वाले ऑप्शन पे आएगा। अगर एच ओ आई को अपनी लीव लेनी है तो उसके लिए अप्लाई लीव, एच ओ आई के लिए भी वही काम रहेगा जैसे एक टीचर ने अप्लाई किया। एच ओ आई की जो लीव होगी, अगर वो हाई स्कूल का एच ओ आई है, जब हायर सेकेंडरी का एच ओ आईज है, तो उनकी जो लीव होगी वो सी ओ लेवल पे अप्रूव होगी। और अगर कोई मिडिल स्कूल का एच ओ आई है तो उसकी जो लीव होगी वो जोनल लेवल पे अप्रूव होगी। तो ऐसे में लीव को अप्रूव करने के लिए सेम आप एच ओ आई ने लीव अप्रूवल्स पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लीव अप्रूवल्स पे क्लिक करेंगे तो जहाँ पे आप देखेंगे आपको जहाँ पे मिलेगा ट्वेंटी सिक्स, जो भी डिफॉल्ट डेट होगी वो जहाँ पे सेट होगी कैलेंडर पे, स्टार्ट डेट एंड डेट। और आप जहाँ पे सबमिट करेंगे आपको कोई डाटा नहीं मिलेगा। तो आप इसकी स्टार्ट डेट को चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल किसी ने दस, अ, अप्रैल की कोई लीव अप्लाई की हुई थी और आप जो एंड डेट है उसे रख के आप सबमिट करके देख लें, अगर किसी भी स्टाफ मेंबर ने जहां पे लीव अप्लाई की होगी तो आपको जहां पे डाटा शो हो जाएगा। तो आपने क्या करना है, एक्शन, आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्शन, तो एक्शन पे जाके आपने उसकी लीव या ड्यूटी को एक्सेप्ट या रिजेक्ट करना है। अब ये लीव का प्रोसेस था। अगर इसी तरह से अगर हम ड्यूटी की बात करें, अगर एक एच ओ आई ड्यूटी पे जा रहा है तो एच ओ आई ने मूवमेंट लेजर पे जाके, तो जहाँ पे आप मूवमेंट लेजर पे क्लिक करेंगे, एक टीचर के लिए भी सेम रहेगा। अगर एक टीचर ड्यूटी पे जा रहा है तो उसके लिए और एच ओ आई के लिए सेम ऑप्शन है। तो इसके लिए आप देखो जहाँ पे सबसे पहले आएगा एक्शन टाइप। एक्शन टाइप में आप ड्यूटी पे जा रहे हैं या ट्रेनिंग में जा रहे हैं, सबसे पहले आप जहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लें, जो भी रेलेवेंट ऑप्शन जहाँ पे आपको लगता है On Duty जा रहे हैं। स्टार्ट डेट की ड्यूटी कब से स्टार्ट हो रही है, ट्वेंटी सेवन्थ से स्टार्ट हो रही है, ट्वेंटी सिक्स से स्टार्ट हो रही है, ट्वेंटी नाइन्थ से स्टार्ट हो रही है, जो भी डेट आप उसे सिलेक्ट कर लें।
कि आप क्या जैसे
फॉर एग्जाम्पल मैं ट्वेंटी एट्थ अप्रैल को सिलेक्ट कर लेता हूँ, मेरी एक ड्यूटी है। तो एंड डेट क्या है, मान लेते हैं वो मई महीने में आप एक तारीख को है, तो आप सेट कर दें। तो जहाँ पे आप देखेंगे नंबर ऑफ डेज आपकी स्टार्टिंग डेट भी पता चल गई, एंड डेट भी पता चल गई और नंबर ऑफ डेज भी पता चले। डिस्क्रिप्शन में आपने लिखना है कि आप क्या, कौन सी ड्यूटी पे जा रहे हो, आपकी बी एल ओ ड्यूटी है, डोर टू डोर जा रहे हैं आप, आप एग्जाम ड्यूटी है, इवैल्यूएशन ड्यूटी है, जो भी ड्यूटी है जहाँ पे मैं उसको थोड़ा सा यहाँ पे ब्रीफली डिस्क्राइब कर दें और उसके बाद आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपकी जो ड्यूटी की रिक्वेस्ट होगी वो आपके एच ओ आई के पास चली जाएगी। अब हम देखेंगे कि एच ओ आई आपकी ड्यूटीज़ को अप्रूव कैसे करेंगे। एच ओ आई के लिए एक अलग से ऑप्शन होगा, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने अभी एच ओ आई की ही आईडी ओपन की हुई है, तो एच ओ आई की आईडी में दो ऑप्शंस एक्स्ट्रा होंगे, एक तो लीव अप्रूवल का, एक मूवमेंट लेजर अप्रूवल का। किसी की मूवमेंट या ड्यूटी जो भी उनका स्टाफ मेंबर है, किसी ने ड्यूटी अप्लाई की है या लीव अप्लाई की है, उसको अप्रूव करने का ऑप्शन भी एच ओ आई के पास ही है। तो जैसे कि अगर हम मूवमेंट की बात करें तो आप मूवमेंट लेजर अप्रूवल पर क्लिक कर दें। अब जहाँ पे आप देखें, अगर आप जहाँ पे देखेंगे किसी का डाटा हमें जहाँ पे शो नहीं हो रहा है, तो बार-बार हम देखेंगे और बोलेंगे यार आपकी रिक्वेस्ट तो जहाँ पे आई नहीं है। आप जहाँ पे स्टार्ट डेट को चेंज करें, इवन कि जिसकी आप जहाँ से अप्रूव करने जा रहे हैं उसे भी आप पूछ सकते हैं कि आपने कब अप्लाई की थी, कौन सी डेट को अप्लाई की थी, और आपने उस डेट से सर्च करनी है। मान लेते हैं हम रैंडमली 10 अप्रैल पीछे वाली डेट हम सेलेक्ट कर लेंगे, तो जहाँ पे हम देख सक-, देख रहे हैं कि हमने डाटा जो फेच करना है वो 10 अप्रैल 2023 से लेके 26/4/2023 तक का डाटा देखना करना है, किसको रिजेक्ट करना है वो आपके हाथ में होगा। आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे, सबमिट पे क्लिक करने के बाद जहाँ पे वो सभी ऑफिशियल्स के नाम आ जाएंगे, तो जहाँ पे आप देखेंगे उनका नेम आ जाएगा, उनका फ़ोन नंबर आ जाएगा, ईमेल आ जाएगी। और एक्शन में जहाँ पे आप देखें, जहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आएगा एक्शन का कि आ-, आपने जिसकी अप्रूव की है वो भी आपको जहाँ पे दिख जाएगा, अगर जिसकी अप्रूव करनी है वो भी आप जहाँ पे देख सकते हैं, अभी आपने एक्शन नहीं लिया है। तो इस तरीके से उनके प्रोफाइल के आगे एक्शन का बटन है, इसका मतलब अभी तक आपने एक्शन नहीं लिया है। तो आपने On Duty में ये खास ख्याल रखना है, किसी ने भी ड्यूटी अगर अप्लाई की है तो आपने एक्शन टाइमली लेना है, सो that वो On Duty पे भी अपना चेक इन और चेकआउट कर सके। लीव के केस में क्या होगा कि अगर कोई एम्प्लॉय लीव ले लेता है तो उस केस में अगर आप उसकी लीव को अप्रूव कर देते हो तो उसके जेके स्मार्ट अटेंडेंस में उसका चेक इन और चेकआउट उस दिन का हाइड हो जाता है, वो ना चेक इन कर सकता है ना चेकआउट, क्योंकि उसकी लीव अप्रूव हो चुकी है। लेकिन On Duty के केस में आपको उसकी जो ड्यूटी है वो इन टाइम आपने अप्रूव कर देनी है, सो that वो प्रॉपर टाइम 10 बजे वो चेक इन कर सके, 4 बजे वो चेकआउट कर सके। अगर टाइम 9 से 3 बजे का है तो तब भी एच ओ आई को ये खास ख्याल रखना है कि आपने देखते रहना है कि किसी ने मूवमेंट के लिए जहाँ पे रिक्वेस्ट तो नहीं डाली है। अब जहाँ पे आप देख सकते हैं कौन कौन सी डेट से रिक्वेस्ट डाली है, तो जहाँ पे आप देख सकते हैं 8/4/2023 से लेके एक दिन की ड्यूटी जहाँ पे अप्लाई की गई थी वो अप्रूव हो चुकी है। इसी तरह से 10 अप्रैल से लेके 10 अप्रैल के बीच में एक दिन की ड्यूटी अप्लाई की है। इस तरह से आप देख सकते हैं नेक्स्ट 11/4 से लेके 20/4 तक एक ड्यूटी अप्लाई की गई है। ड्यूटी कौन सी किस्म की ड्यूटी है इस एम्प्लॉय के द्वारा दी गई है, आप जहाँ पे देख सकते हैं 9 दिन बनते हैं और On Duty किसकी है, बी एल ओ की है, स्पेशल समरी रिवीजन। तो आप ऐसे में इस बी एल ओ की जो ड्यूटी है क्या आप उसे अप्रूव करना चाहते हैं, तो उसमें आपने एक्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप एक्शन पे क्लिक करेंगे, जहाँ पे आपने सभी एच ओ आईज ने खास ध्यान देना है। अगर एक बार आप किसी की ड्यूटी या लीव को रिजेक्ट कर देंगे, उस दिन की लीव या ड्यूटी वो एम्प्लॉय दोबारा से नहीं ले सकता है, चाहे उसका काज कोई और भी होगा, अब वो On Duty किसी और पर्पस के लिए जा रहा है, लेकिन उसकी ड्यूटी उस दिन की अप्रूव नहीं होगी। इसलिए आपने विशेष ध्यान देना है कि किसी ने अगर ड्यूटी या लीव अप्लाई की है तो आपने अप्रूव या उसे रिजेक्ट या एक्सेप्ट करना है तो उसे आप सोच समझ के करें, क्योंकि वो रीटेक दोबारा से नहीं होने वाला है। अब जहाँ पे एक्शन में आप देख सकते हैं, एक्शन में आपके सामने जहाँ पे एक्शन आप देखें जहाँ पे आप एक्शन में दो ऑप्शन है, अप्रूव और रिजेक्ट। आप अप्रूव भी कर सकते हैं और रिजेक्ट भी कर सकते हैं। और अगर आपने रिजेक्ट की है तो जहाँ पे आप एक डिस्क्राइब कर सकते हैं कि आपने किस बेसिस पे उसकी ड्यूटी जहाँ उसकी मूवमेंट को आपने रिजेक्ट किया है, तो उसके प्रोफाइल में वो चीज़ शो हो जाएगी। इस तरीके से आप देख सकते हैं जितने भी एम्प्लॉय आपके अंडर में होंगे उन सब का डिटेल जहाँ पे होगा और जिस जिसने अपनी ड्यूटी अप्लाई की है उसकी दिख जाएगी। जैसे कि आप जहाँ पे देख सकते हैं तो कौन सी डेट से लेके कौन सी डेट तक कितने कितने दिन की ड्यूटीज़ जहाँ पे बनती हैं, तो आप उनकी ड्यूटीज़ को जहाँ पे एक्शन लेके एक्शन बटन पे क्लिक करके अप्रूव और डिसअप्रूव आप कर सकते हैं। आपने इस चीज़ का खास ख्याल रखना है कि किसी की रिक्वेस्ट को अगर हम उसकी मूवमेंट को एक बार रिजेक्ट कर देते हैं तो एम्प्लॉय तेरह दिन तक वो जो डेट्स उसने मेंशन की थी उन डेट्स में वो तो ना On Duty अब अप्लाई कर सकता है दोबारा से, ना लीव अप्लाई कर सकता है। अब ये इस सिस्टम में सबसे बड़ा इसका ड्रॉबैक है कि एक एचओआई के द्वारा जब एक लीव या एक मूवमेंट को रिजेक्ट कर दिया जाता है, एम्प्लॉय उन डेट्स के अंदर कभी भी अपनी लीव या अपनी मूवमेंट को फिर से अप्लाई ही नहीं कर सकता, क्योंकि उसका सिस्टम बताता है कि ऑलरेडी जो भी आपकी डेट आप मेंशन कर रहे हो इन डेट्स की जो रिक्वेस्ट है वो पहले ही एचओआई के द्वारा रिजेक्ट कर दी जा चुकी है। तो ऐसे में एचओआई को ये विशेष ध्यान रखना है कि आप एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर रहे हैं तो उसमें प्रॉपर देख लें कि उसके सामने फिर से कोई ऐसा ऑप्शन नहीं आने वाला है। तो इस तरीके से आप ये सारा प्रोसेस कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आपकी किसी एम्प्लॉय की जो अटेंडेंस है वो अनवेरीफाइड रह रही है, मान लेते हैं उसने तीन ट्राई कर दी, उसके फोटो को रिकॉग्नाइज सिस्टम ने नहीं किया, ऐसे में एचओआई उसकी अटेंडेंस को क्लियर कर सकता है, उसकी अटेंडेंस को वेरीफाई कर सकता है, जिससे उसकी अटेंडेंस मार्क हो जाएगी, उसका एब्सेंट नहीं आएगा, उसकी उस दिन की अटेंडेंस लग जाएगी। में एचओआई अपनी और अपने साथ साथ जो भी ऐसे ऑफिशियल्स हैं जिनकी अटेंडेंस मार्क नहीं हो रही है, उनका एब्सेंट शो हो रहा है, जहां किसी कारणवश उनकी तीन ट्राई हो गई हैं, तो ऐसे में उनकी अटेंडेंस को आप कैसे क्लियर कर सकते हैं ताकि उनकी उस दिन की अटेंडेंस लग जाए, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। I hope मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए वैल्यूएबल रही होगी। इसी तरह की वीडियो की अपडेट पाने के लिए, इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल के टच में रहें। Thank you, thank you for watching, take care. मिलते हैं जल्दी एक न्यू अपडेट में।